नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज अफगानिस्तान के अंदर एक बहुत ज़्यादा बड़ा ब्लंडर हो चुका है, जिसने पूरे के पूरे युद्ध को मोड़ कर रख दिया है। और देखिए, इसी खतरे की वजह से भारत अफगानिस्तान की खुलकर मदद नहीं कर रहा था। दरअसल हुआ कुछ ऐसा है कि अफगानिस्तान की राजधानी काबुल से कुछ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर एक प्रोविंस पड़ता है, एक राज्य पड़ता है जिसका नाम है गजनी। गजनी एक बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य है अफगानिस्तान के लिए। लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि जहां पर तालिबान को एक-एक गांव पर कब्जा करने के लिए खूब सारी गोलियां बरसानी पड़ रही है, अफगानिस्तान की सेना के साथ जबरदस्त संघर्ष करना पड़ रहा है, प्रतिदिन सैकड़ों तालिबानी लड़ाके मारे जा रहे हैं, जबकि आज का डाटा यह है कि पिछले आठ घंटों के अंदर ही साढ़े सात सौ तालिबानी लड़ाके मारे गए, जिसमें तालिबान के प्रमुख कमांडर भी थे। लेकिन वहीं गजनी, हैरानी की बात यह है कि बिना एक गोली चलाए, बिना एक भी शॉट फायर किए पड़ चुका है तालिबान के हाथ में। और इसके पीछे हुआ है बहुत ज्यादा बड़ा बलंडर। दरअसल जिस तरीके से हमारे यहाँ पर राज्यों के प्रमुख होते हैं मुख्यमंत्री, ठीक वैसे ही अफगानिस्तान में राज्यों के प्रमुख होते हैं वहाँ के गवर्नर। तो गवर्नर को यहाँ पर तालिबान ने थ्रेटन किया और वो उसने डर कर आसानी से तालिबान के लड़ाकों को बुलाकर गजनी की राजधानी में वो पूरा राज्य तालिबान को सौंप दिया है। हालांकि अब आप कहेंगे कि जी चलिए, गवर्नर ने तालिबान के कुछ लड़ाकों को बुलाकर पूरा राज्य सौंप दिया, तो वहां पर क्या सेना के जवान नहीं थे? सेना की कोई टुकड़ी होती जो लड़ती, उन्हें मार गिराती वहीं पर। तो देखिए, पहले आप स्थिति समझिए, जो गजनी है ना, इसके आसपास के जितने भी इलाके हैं वहां पर तालिबान का कोई नामो निशान नहीं है। इसी वजह से अफगानिस्तान को भी लगा था कि तालिबान को गजनी तक पहुंचने में कम से कम एक से लेकर डेढ़ महीना आसानी से लगेगा ही लगेगा। इसलिए उन्होंने अपनी सेना वहां से हटाकर जो फ्रंट लाइन है, जहां पर तालिबान से लड़ाई लड़ रही है दूसरे राज्यों में, वहां पर ज़्यादातर तैनात करके रखी हुई थी। जबकि उस गवर्नर ने चुपचाप कुछ सौ लड़ाके बुलवा लिए, उन्हें यहाँ पर कहा कि जी ये लीजिए, ये पूरा राज्य अब आपका है। और तालिबान के लड़ाकों ने क्या किया कि वो पूरा जो कैपिटल सिटी है उसके चारों तरफ के जितने भी चेक पॉइंट थे वहां पर पहुंच गए और बड़ी आसानी से उस कैपिटल सिटी की घेराबंदी कर ली है। हालांकि अब जो अफगानिस्तान की सेना है वो लगातार भेजी जा रही है गजनी, ताकि लड़ाई लड़के इसे दोबारा फिर से छुड़ाया जाए। इतना ही नहीं, जो गवर्नर है, स्क्रीन पर आप देखिए, उसे हाल ही में अभी खबर आई है कि उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया है अफगानिस्तान की सेना के द्वारा। वहीं इससे एक देश बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है, वो है अमेरिका। अमेरिका खुलेआम अब ये कह रहा है कि हम ऐसे लोगों की मदद क्यों करें जो खुद अपनी मदद नहीं करना चाहते। हम इनके लिए अपनी सेना बुला चुके हैं वहां से, लेकिन फिर भी इनके लिए लगातार मदद कर रहे हैं, अपने अरबों डॉलर खर्च करके बमबारी कर रहे हैं। पूरा जंगी बेड़ा हमने तैनात करके रखा हुआ है अरब सागर में, जिससे कि हम लगातार इनको एयर सपोर्ट प्रोवाइड करा रहे हैं। और आप जरा सोचिए अफगानिस्तान की सेना के मोराल का, वो फ्रंट लाइन पर लड़ रहे हैं, लगातार अब तालिबान को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं, लेकिन जब उन्हें खबर मिलेगी ऐसी कि गजनी पर बिना लड़ाई लड़े ही कब्जा हो गया तो उनके मोराल कितना ज़्यादा डाउन हो जाएगा, आप समझ सकते हैं। इससे आप एक और चीज़ समझ गए होंगे कि क्यों भारत खुलकर यहाँ पर अफगानिस्तान की मदद नहीं कर रहा था। हालांकि एक और खबर आई थी कि कल भारत द्वारा दिया गया एक हेलीकॉप्टर अफगानिस्तान की सेना को जो दिया गया था 2019 में, उस पर तालिबान ने कब्जा कर लिया है। तो देखिए, उस पर भी अपडेट ये आया है कि ये हेलीकॉप्टर पहले से ही खराब हो चुका था और ये ऐसे ही पड़ा हुआ था। इसका इस्तेमाल किया जाता था एज ए स्पेयर पार्ट की तरह, यानी किसी और हेलीकॉप्टर में कुछ खराबी आ जाती थी तो इससे स्पेयर पार्ट निकालकर उन हेलीकॉप्टरों में लगाया जाता था। इससे ये भी स्थिति साफ हो जाती है। वहीं आपको बता दूं कि पूरे मामले पर मेरी नज़र है। मैं आपको ऐसी खबर नहीं दूंगा कि तालिबान के लड़ाके किसी के घर में घुस के नाच रहे हैं, कहीं पर गोलियां चला रहे हैं, नहीं। ये तालिबान का प्रोपेगेंडा है, यही वो दुनिया को दिखाना चाहते हैं। ये मैं आपको नहीं बताऊंगा। मैं आपको विद कंस्ट्रक्टिव फैक्ट के साथ में रियल चीज़ें आपको बताऊंगा। मेरी खबरें दो चार घंटे लेट ज़रूर होंगी, लेकिन पूरे फैक्ट के साथ और बहुत ही आसान भाषा में मेरी वीडियो होगी। तो अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये युद्ध किस तरफ जाता दिख रहा है। अपना जेन्युइन ओपिनियन जरूर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you very much for watching video.